इसके mechanism की बात की जाया तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अंदर की side में आपको external threads कटी भी होती है इसे चलाने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन अलग type की छोटी सी thread वाली pulley होती है जो इसकी सहायता से यह पूरा जो हमारा motor होता है वो rotate करता है